हाई अब्रीवन वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मैं हूँ पूचा लूथ्रा दोस्तों किचन हमारे घर का एक एहम हिस्सा है 365 डेज किचन को संभालना किसी भी लेडी के लिए बहुत ही मुश्किल काम है तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कुछ उपयोगी डिप्स जो किचन में आपकी हल्प करेंगे तो चलिए जानते हैं कौन से हैं ये डिप्स टिप नमबर वन अगर नीम्बू बहुत ही हाड है और उनका रस निकालने में आपको परिशानी हो रही है तो उन्हें थोड़ी देर के लिए गरम पानी में छोड़ दीजे और फिर इन्हें काटिये इनका रस आसानी से निकलेगा टिप नमबर टू अगर आप एक महीने में एक या दो बार मिक्सर में नमक डाल कर एक से दो मिनट के लिए मिक्सी को चलाएंगे तो मिक्सी के ब्लेड्स तेज हो जाएंगे टिप नमबर त्री अगर किचन में कोई चीज बहुत ही चिप चिपी हो गई है तो उसके उपर या तो ब्लीच डाल दीजे या बेकिंग सोडा डाल दीजे और फिर उसे ब्रश से साफ कर लीजे चिप चिपा पन फौरण निकल जाएगा टिप नमबर फोर अगर आप चाहते हैं कि किचन का प्लाटफॉर्म और फ्लोर शीशे की तरह से चमकने लगे तो आप एक कप सिरके में थोड़ा सा गरम पानी मिला कर उन्हें साफ कर लीजे टिप नमबर फाइव आटा गूनते वक्त पानी के साथ थोड़ा सा दूद मिला लीजे आपकी रोटियां बहुत ही टेस्टी बहुत ही लजीज बनेंगी टिप नमबर सिक्स चीनी वाले डिब्बे में अगर आप छे से साथ लौंग डाल कर रखेंगे तो चीनी में चीटियां नहीं लगेंगी टिप नमबर सेवन अगर आप केक बना रहे हैं बेकिंग कर रहे हैं तो एक चम्मत चीनी को ब्राउन होने तक गरम कर लीजे और फिर इसे केक के मिक्सचर में मिला दीजे इसे केक का कलर बहुत ही अच्छा आएगा टिप नमबर एट लहसुन को अगर आप हलका गरम करके छीलेंगे तो लहसुन बहुत ही जल्दी और असानी से छिल जाएगा टिप नमबर नाइन हरी मिर्चों के डंठल तोड़ कर मिर्चों को फ्रिज में रखिए मिर्च 15-20 दिन तक भी खराब नहीं होगी टिप नमबर टेन अगर किचन में काम करते वक्त आपका हाथ जल जाए तो स्किन पर तुरंत बर्फ रगड़िये या फिर आलू पीसकर लगाईए या फिर केले को मैश करके लगाईए इससे छाले भी नहीं पढ़ेंगे और स्किन बहुत ही जल्दी हील हो जाएगी तो ये थे किचन के लिए कुछ उप्योगी टिप्स आपको ये वीजियो जरूर पसंद आया होगा प्लीज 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 लाइक के बटन पर हिट करना बिलकुल मत भूलिए अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेर जरूर कीचे और अगर आपने मेरी चैनल को अ नहीं किया है तो अभी कर लीजिए मैं आपसे मिलती हूं एक और अच्छे से वीजियो के साथ तब तक के लिए टिक क्यों बाई